Welcome back guys, आज की क्लास में आपका फिर से स्वागत है और जिसमें हम बात करने वाले हैं, याद रखिएगा Animal Husbandry पशुपालन से पूछे आने वाले कुछ बेसिक क्वेश्चंस को। और यहाँ पर याद रखिएगा जितने भी क्वेश्चंस रखे गए हैं सभी वन लाइनर है, इससे आपका एक्स्ट्रा बेनिफिट होगा। क्यों? क्योंकि याद रखिए यहाँ पर ज़्यादा क्वेश्चंस को हम कवर करेंगे वो भी कम से कम समय में, इसलिए याद रखिए वीडियो को एक बार पूरा ज़रूर देख ले, जिससे कि आपके जितने भी यहाँ पर क्वेश्चंस कराए जाएंगे और जितने भी आपके डाउट है यहाँ पर ही क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, तो चलिए फिर आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। इसके साथ साथ अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आप ऐसे ही एग्रीकल्चर डेली वीडियोस पाना चाहते हो तो जल्दी से जाइए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पास के बेल आइकन को ज़रूर दबा दें। तो सबसे पहले हम जानने वाले हैं और जिसमें आपसे पूछा गया है कि नर पशुओं की जनन शक्ति या अंडग्रंथियों को निष्क्रिय करने की क्रिया को क्या कहते हैं। अब यहाँ पर याद रखिएगा जनन शक्ति या अंडग्रंथियों को काटना क्या कहलाता है, तो याद रखिए इसे बोला जाता है बधियाकरण या कास्ट्रेशन बोला जाता है। इसके साथ साथ याद रखिएगा एक और क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि जो बधियाकरण किया जाता है इसके लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है, तो इसके लिए याद रखिएगा बर्डीजो कास्ट्रेटर का प्रयोग किया जाता है। मेरे साथ बोलिए किसका प्रयोग किया जाता है, याद रखिएगा बर्डीजो कास्ट्रेटर का प्रयोग किया जाता है। और याद रखिएगा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि ये क्वेश्चन आपको कई बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। ठीक है, फर्स्ट पॉइंट आपको याद रखना है कि इसके लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है, बर्डीजो कास्ट्रेटर का प्रयोग किया जाता है। लेकिन अगर हम बात करते हैं जैसे कि मान लीजिए कि ये बधियाकरण है, इसका मुख्य उद्देश्य क्या होता है, यानी जो बधियाकृत किया जाता है नर को, ये क्यों किया जाता है, तो इसके मुख्यतः याद रखिएगा दो फंक्शन रहते हैं, दो कार्य होते हैं। एक होता है इसका उद्देश्य कि जो नर पशु होता है उसका पूर्ण रूप से कृषि कार्यों के लिए उसका आसानी से प्रयोग किया जा सके। दूसरा इसका जो मुख्य उद्देश्य होता है याद रखिएगा वो होता है कि जो मादा पशु है याद रखिएगा उसमें जो हीट साइकिल और हीट पीरियड तो आप जानते होंगे, उसका पता लगाने के लिए क्या किया जाता है, याद रखिएगा बधियाकृत नर का इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, दोनों को पता चल गया कि इसका मुख्य उद्देश्य क्या होता है और इसके लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है। अब आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जिसमें आपसे पूछा गया कि पशुओं को बधियाकरण करने का उपयुक्त समय कौन सा होता है, तो याद रखिएगा वो होता है शरद ऋतु। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं, जिसमें आपसे पूछा गया है कि गाय या भैंस को ब्याने के एक माह पूर्व गर्भस्थ शिशु हेतु दाना मिश्रण प्रतिदिन कितना खिलाना चाहिए। याद रखिए यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि जो गाय या भैंस गर्भस्थ है उनको कितना खनिज पदार्थ खिलाना चाहिए, तो उनको पिलाना चाहिए याद रखिएगा दो से तीन किलोग्राम। जब वो याद रखिएगा गर्भावस्था में हो तो याद रखिएगा इसे क्या खिलाया जाता है, याद रखिएगा दाना मिश्रण, और कितना, दो से तीन किलोग्राम एक्स्ट्रा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे, जिसमें आपसे पूछा गया है कि गाभिन भेड़ या बकरी गर्भस्थ शिशु है तो दाना मिश्रण। सबसे पहले हमने क्या जाना, याद रखिएगा गाय भैंस के बारे में। अब हम जानेंगे कि जो भेड़ बकरियां होती है इनको कितना खिलाना चाहिए दाना मिश्रण। ठीक है, तो यह ध्यान से रखिएगा, इनको खिलाया जाता है ढाई किलोग्राम, मतलब टू पॉइंट फाइव किलोग्राम तो खिलाया जाता है भेड़ और बकरियों को। और अगर आपसे पूछता है गाय या भैंस, तो गाय या भैंस में कितना खिलाया जाता है, याद रखिएगा इनको खिलाया जाता है दो से तीन किलोग्राम।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे जिसमें आपसे पूछा गया है कि वसा का सर्वाधिक प्रतिशत किसमें होता है, तो ये होता है याद रखिएगा मक्खन में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं जिसमें आपसे पूछा गया है कि राजस्थान में तरल दूध का सर्वाधिक उपयोग किसमें किया जाता है। मतलब जितना भी यहाँ पर प्रोडक्शन लिया जाता है दूध का, उसका सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किसके रूप में किया जाता है, तो याद रखिएगा ये किया जाता है दही को बनाने में। किसमें किया जाता है, याद रखिएगा दही को बनाने में किया जाता है। और आपको पता ही होगा दही कैसे बनता है, ठीक है, इसमें जामन का जब हम इस्तेमाल करते हैं तो इसके बाद में क्या होता है, याद रखिएगा ये जम जाता है और उस जमने को ही क्या बोला जाता है, दही बोला जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर याद रखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि दूध किस विटामिन के सबसे कमजोर साधन होता है। याद रखिएगा यहाँ पर आपसे क्या पूछा गया है कि दूध में कौन सा विटामिन की कमी पाई जाती है, आप ऐसे मान सकते हो। अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछता है कि दूध में किस विटामिन की कमी पाई जाती है, तो आपको क्या याद रखना है, याद रखिएगा विटामिन सी की कमी पाई जाती है। किसकी पाई जाती है, याद रखिएगा विटामिन सी की कमी। और अगर आपसे पूछता है, याद रखिए यहाँ पर दो पॉइंट आपको याद रखना है कि अगर आपसे कोई पूछता है कि दूध में किस विटामिन की कमी होती है, तो आपको क्या याद रखना है, विटामिन सी की कमी होती है। लेकिन अगर आपसे कोई पूछता है कि दूध में किस पोषक तत्व की कमी होती है, तो याद रखिएगा किस पोषक तत्व की कमी होती है, ये होती है आयरन की होती है। और आयरन का प्रतीक क्या होता है, सिंबल क्या होता है, याद रखिएगा एफ ई, जिसे याद रखिएगा फेरस के नाम से भी जाना जाता है। याद रखिएगा आयरन के मुख्यतः दो या तीन नाम होते हैं, दोनों या तीनों को याद रखिएगा, क्योंकि याद रखिए एग्जाम में ये दोनों तीनों क्वेश्चंस आपको मिल जाते हैं कि आयरन के अन्य नाम बताइए, या फिर आपको ऐसे देखने को मिल जाता है कि दूध में किस पोषक तत्व की कमी होती है, ऐसे भी आपसे पूछ सकता है। ठीक है, सबसे पहले आपको आयरन रखना है। आयरन को याद रखिएगा फेरस या लोहा के नाम से जाना जाता है, फेरस या लोहा के नाम से जाना जाता है, और इसका सिंबल क्या होता है, एफ ही होता है। ठीक है, तीनों याद रहेंगे। अब आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर, तो जिसमें आपसे पूछा गया है कि सर्वाधिक प्रोटीन किसमें पाई जाती है, तो याद रखिएगा जो सर्वाधिक प्रोटीन होती है ये पाई जाती है खीस में पाई जाती है, जिसे हम कोलेस्ट्रॉल के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, सर्वाधिक प्रोटीन की मात्रा किसमें पाई जाती है, खीस में, और खीस को याद रखिए एक अन्य नाम दिया गया है, वो क्या होता है, कोलेस्ट्रॉल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे जिसमें आपसे पूछा गया है कि आपेक्षिक घनत्व ज्ञात करता है। अब यहाँ पर आपसे पूछा गया है, याद रखिएगा जो दूध का आपेक्षिक घनत्व है ये किसकी सहायता से, किस उपकरण की सहायता से ज्ञात करते हैं, तो याद रखिएगा वो कौन सा उपकरण होता है, वो होता है लैक्टोमीटर। और अगर हम बात करते हैं याद रखिएगा लैक्टोमीटर की रीडिंग क्या होती है, याद रखिएगा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि लैक्टोमीटर की रीडिंग कितनी होती है, तो याद रखिएगा इसकी होती है जीरो से फोर्टी। कितनी होती है इसकी रीडिंग, याद रखिएगा लैक्टोमीटर की। और लैक्टोमीटर का प्रयोग हम करते हैं याद रखिएगा दूध का आपेक्षिक घनत्व ज्ञात करने के लिए। इसकी यूनिट कितनी होती है, जीरो से फोर्टी होती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे जिसमें आपसे पूछा गया है कि भारत के कुल दूध उत्पादन में योगदान कितना है। याद रखिएगा यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि अगर आपसे पूछ लेता है मान लीजिए कि जो सर्वाधिक योगदान है, ठीक है, क्वेश्चन में एक्चुअल में आपसे पूछा क्या गया है कि भारत का जितना भी यहाँ पर जो टोटल मतलब कुल दूध उत्पादन होता है इसमें सर्वाधिक योगदान किसका होता है। क्या पूछा गया है क्वेश्चन में आपसे कि सर्वाधिक योगदान किस पशु का होता है। तो याद रखिएगा जो सबसे ज़्यादा योगदान दिया जाता है वो दिया जाता है भैंस के द्वारा, और कितना याद रखिएगा ओवरऑल मतलब यहाँ पर जितना भी जो प्रोडक्शन होता है सौ परसेंट उसमें से फिफ्टी टू परसेंट याद रखिएगा किसका प्रोडक्शन लिया जाता है, किससे दूध लिया जाता है, याद रखिएगा भैंस से लिया जाता है। याद रखिएगा सबसे पहले आपको क्या याद रखना है कि जितना भी यहाँ पर दूध उत्पादन लिया जाता है उसमें से सबसे ज़्यादा योगदान किसका होता है, भैंस का होता है। कितना होता है, फिफ्टी टू परसेंट होता है। ठीक है, आसानी से याद रख पाओगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे जो कि याद रखिएगा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और ये भी क्वेश्चन याद रखिएगा आपको कई बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। तो यहाँ पर याद रखिएगा जितने भी क्वेश्चंस को आपको बताया जा रहा है सभी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो उनको आपको ज़रूर याद रख लेना है, क्योंकि याद रखिए ये क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं। तो याद रखिएगा यहाँ पर आपसे क्या पूछा गया है कि सामान्यतः दूध का आपेक्षिक घनत्व कितना होता है। तो अभी हमने जाना कि याद रखिएगा दूध का आपेक्षिक घनत्व है ये किससे ज्ञात किया जाता है, लैक्टोमीटर से। अब हम जानेंगे कि जो आपेक्षिक घनत्व होता है दूध का ये कितना होता है, तो ये होता है one point zero two eight से one point zero three two होता है। कितना होता है याद रखिएगा आपेक्षिक घनत्व one point zero two eight से one point zero three two होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे जिसमें आपसे पूछा गया है कि दूध का मुख्य नाइट्रोजनी अवयव कौन सा होता है, तो वो होता है प्रोटीन होता है। ओके, और दूध में कौन कौन सी प्रोटीन पाई जाती है, बेसिकली याद रखिएगा केसिन व केरोटीन पाई जाती है, केसिन व केरोटीन पाई जाती है। और केरोटीन के कारण क्या होता है, दूध का पीला रंग होता है, और केसिन के कारण क्या होता है, दूध का सफेद रंग होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे जिसमें आपसे पूछा गया है कि निम्न में से कोब टेस्ट, याद रखिएगा किसका कौन सा test, C O B test. COB test किसकी जांच के लिए करते हैं। तो अब यहाँ पर याद रखिए इस कोब का सबसे पहले तो फुल फॉर्म क्या होती है, इसका पूरा नाम क्या होता है ये आपको पता होना चाहिए। तो इसका होता है याद रखिएगा क्लोट ऑन बॉइलिंग, मतलब याद रखिएगा कि जब हम गर्म करते हैं तो क्या होता है, याद रखिए एक क्लोट बन जाता है, याद रखिए एक थक्का सा बन जाता है। ठीक है, तो ये जो टेस्ट किया जाता है वैसे याद रखिएगा आपको डायरेक्ट ऐसे ही पूछा जाता है एग्जाम में कि कोब टेस्ट किसके लिए किया जाता है, तो याद रखिएगा ये किया जाता है अम्लता ज्ञात करने के लिए। अम्लीयता को ज्ञात करने के लिए कौन सा टेस्ट किया जाता है, कोब टेस्ट किया जाता है। और इसकी फुल फॉर्म भी हमने जान ली कि क्लोट ऑन बॉइलिंग।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे जिसमें आपसे पूछा गया है कि दूध को पड़ा रखने से जो अम्लीयता पैदा होती है उसे क्या कहते हैं। याद रखिएगा यहाँ पर आपसे क्या पूछा गया है कि अगर मान लीजिए, ठीक है, अगर मान लीजिए कि अगर आपने दूध को कुछ लंबे समय तक रख दिया और उसमें क्या होता है, अगर आपने रख दिया उसे लंबे समय तक तो उसमें अम्लीयता पैदा हो जाती है, मतलब जो उसमें अम्लीयता एक्चुअल में पाई जाती है उससे क्या होती है, वो अधिक हो जाती है। और ये जो अधिक अम्ल हो जाता है, अधिक जो अम्लीयता हो जाती है, इसे क्या बोला जाता है, याद रखिए इसे बोला जाता है विकसित अम्लीयता। ठीक है, याद रखिएगा विकसित अम्लीयता कौन सी होती है, जो कि हमने लंबे समय तक उसे रख दिया इसके कारण बढ़ गई, लेकिन जो एक्चुअल में होती है याद रखिएगा उसे क्या बोला जाता है। एक तो हमने जान लिया कि एक होती है विकसित अम्लता, लेकिन जो पहले से थी उसमें उसे क्या बोला जाता है। यही आज का आपका क्वेश्चन है, तो इसको आपको कमेंट सेक्शन में बताना है, डायरेक्ट कमेंट आपको करना है कि हमने ये तो जान लिया कि अगर हमने लंबे समय तक रखा तो उससे तो बोला जाता है विकसित अम्लता, लेकिन जो एक्चुअल में उसमें थी दूध में उसे क्या बोला जाता है, वो कौन सी अम्लता थी। जल्दी से कमेंट सेक्शन बताइए। जब तक हम नेक्स्ट क्वेश्चन को क्लियर करते हैं। इसमें आपसे पूछा गया खीस के स्कंदन के लिए जिम्मेदार एंजाइम कौन सा होता है, तो याद रखिए खीस को जमाना, स्कंदन का मतलब होता है जमाना, तो याद रखिएगा जो खीस को जमाया जाता है वो किस एंजाइम की सहायता से वो जमाया जाता है, याद रखिएगा रेनेट एंजाइम की सहायता से। किस एंजाइम की सहायता से जमाया जाता है, वो जमाया जाता है, याद रखिएगा रेनेट एंजाइम की सहायता से जमाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम जानेंगे जिसमें आपसे पूछा गया है कि गोपाल परियोजना की जो शुरुआत की गई थी ये कब की गई थी। तो याद रखिएगा गोपाल परियोजना से भी आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, तो इसका भी आपको जरूर याद रखना है। तो आपको याद रखना है, याद रखिएगा जो गोपाल परियोजना है इसकी शुरुआत की गई थी याद रखिएगा 1990 से 91 में। कब की गई थी याद रखिएगा 1990 से उन्नीस सौ इक्यानवे में याद रखिएगा गोपाल परियोजना की शुरुआत की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम जानेंगे जिसमें आपसे पूछा गया है कि देश के कुल दूध उत्पादन में राजस्थान का स्थान कौन सा है। देश के कुल दुग्ध उत्पादन में राजस्थान का कौन सा स्थान है। तो अगर आपसे पूछता है याद रखिएगा भारत में राजस्थान का स्थान, तो याद रखिएगा ये होता है प्रथम स्थान होता है। भारत में जितना भी जो दूध उत्पादन लिया जाता है उनमें से प्रथम स्थान पर कौन आता है, राजस्थान आता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे जिसमें आपसे पूछा गया है कि दूध में औसतन लैक्टिक अम्ल कितना होता है। ठीक है, यहाँ पर थोड़ा सा अम्ल है, इसमें आपसे पूछा गया है दूध में जो लैक्टिक अम्ल है ये कितना पाया जाता है, तो याद रखिए ये पाया जाता है zero point one four percent. Next question की हम बात करते हैं जिसमें आपसे पूछा गया है कि खीस में कितनी अम्लता होती है, तो याद रखिए इसका उल्टा कर लीजिए, मतलब अगर आपसे पूछता है दूध में अम्लता तो दूध में तो अम्लता पाई है जीरो पॉइंट वन फोर, और अगर आपसे पूछता है खीस तो इसे आप विपरीत कर दीजिए, मतलब उल्टा कर लीजिए।
मतलब क्या हो गया? 41, मतलब फोर वन, ठीक है। दूध में कितनी होती है अम्लता? 0.14 और खीस में कितनी होती है अम्लता? 0.41। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे जिसमें आपसे पूछा गया है, और याद रखिएगा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका आपको जरूर याद रखना है कि क्रीम का आपेक्षिक घनत्व कितना होता है, तो ये होता है याद रखिएगा 0.93% होता है। कितना होता है? याद रखिएगा 0.93% होता है। अब यहाँ पर याद रखिएगा क्रीम, जिसे आप याद रखिएगा वसा के नाम से जानते हो, क्रीम या वसा याद रखिएगा दोनों एक ही नाम है, तो इसलिए कंफ्यूज आपको नहीं होना है। जहां भी आपको क्रीम देखने को मिले उसका मतलब है वसा। अगर आपसे पूछता है वसा का आपेक्षिक घनत्व है तो कितना होता है? याद रखिएगा 0.93 होता है। और अगर आपसे पूछता है क्रीम का आपेक्षिक घनत्व है तो ये भी कितना होता है? 0.93 ही होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं जिसमें आपसे पूछा गया है कि दूध की अम्लता परीक्षण करने के लिए कौन सा सार इस्तेमाल किया जाता है। याद रखिए यहाँ पर आपसे पूछा गया है कौन से सार का इस्तेमाल किया जाता है, तो जब हम इसकी अम्लता ज्ञात करते हैं तो इसके लिए याद रखिएगा किस सार का प्रयोग किया जाता है, ये किया जाता है सोडियम हाइड्रोक्साइड का प्रयोग किया जाता है। किसका प्रयोग किया जाता है? सोडियम हाइड्रोक्साइड का प्रयोग किया जाता है, NaOH का प्रयोग किया जाता है। और NaOH का नाम क्या होता है? याद रखिएगा सोडियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है। आसानी से याद रख लोगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं जिसमें आपसे पूछा गया है कि दूध में पानी और सेपरेटा दूध मिलाने से आपेक्षिक घनत्व है। याद रखिएगा क्वेश्चन में आपको दो टर्म दी गई है, दो कंडीशन दी गई है, और इसमें आपसे पूछा गया है कि दूध में अगर मान लीजिए आप एक तो पानी मिला रहे हो, ठीक है, और एक आप मिला रहे हो सेपरेटा दूध, दूध आपको कंटेंट दे रखा है, इसमें आपसे पूछा गया अगर आप पानी मिलाओगे या फिर आप सेपरेटा दूध मिलाओगे तो इससे जो उसका आपेक्षिक घनत्व होता है इस पर क्या प्रभाव पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पर याद रखिएगा अगर आप पानी मिलाओगे तो इससे क्या होगा, याद रखिएगा जब आप दूध में पानी मिलाओगे तो जो उसका आपेक्षिक घनत्व है ये कम होता चला जाएगा। क्या होगा, इससे कम होगा, ठीक है। इससे तो क्या होगा, कम होगा। अगर आप पानी मिला रहे हो दूध में तो इससे तो क्या होगा, डिक्रीज होगा, कम होगा। लेकिन अगर मान लीजिए आप दूध में सेपरेटा दूध मिला रहे हो, ठीक है, तो इससे क्या असर पड़ेगा उसके आपेक्षिक घनत्व पर, तो याद रखिएगा इससे होता है बढ़ जाता है, मतलब ज़्यादा हो जाता है। सेपरेटा दूध मिलाओगे तो इससे क्या होगा, बढ़ जाएगा, और अगर आप पानी मिलाओगे तो इससे क्या होगा, घट जाएगा, ठीक है। दोनों को याद रखिएगा, दोनों याद रखिएगा, आपसे एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे जिसमें आपसे पूछा गया है कि सर्दियों में जामन मिलाते हैं, तो याद रखिएगा गर्मियों में तो हम केवल एक परसेंट, लेकिन अगर हम बात करते हैं सर्दियों में तो ये क्या है डेढ़ परसेंट, मतलब थोड़ा सा ज़्यादा हम इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में हम जानेंगे कि दूध का कमरा पशुशाला में किस दिशा में होना चाहिए। तो याद रखिएगा जो कमरा होता है दूध का, ये होता है किस दिशा में? ये होता है पश्चिमी दिशा में। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे जिसमें आपसे पूछा गया है दूध जल से होता है, मतलब याद रखिएगा दूध जल से भारी होता है या फिर हल्का होता है। तो याद रखिएगा दूध हमेशा पानी से क्या होता है? भारी होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे जिसमें आपसे पूछा गया है कि दूध की अम्लता परीक्षण में कौन सा सूचक हम प्रयोग में लाते हैं। याद रखिएगा यहाँ पर आपसे क्या पूछा गया है कि जो अम्लता परीक्षण किया जाता है, ठीक है, सबसे पहले तो ये किसके किया जाता है, इसके बारे में हमने बात की थी, कोब टेस्ट के द्वारा किया जाता है। ठीक है, सेकेंड पॉइंट हमने इसके बारे में क्या जाना था, जो अम्लता परीक्षण है इसके लिए कौन से सार का हम इस्तेमाल करते हैं, वह हम प्रयोग करते हैं, याद रखिए NaOH मतलब सोडियम हाइड्रोक्साइड। और थर्ड पॉइंट हम क्या जानेंगे कि याद रखिएगा जब अम्लता परीक्षण किया जाता है तो इसके लिए किस सूचक का इस्तेमाल किया जाता है, तो ये लिया जाता है याद रखिएगा फिनोफ्थेलिक अम्ल का। याद रखिएगा किसका प्रयोग किया जाता है, याद रखिएगा फिनोफ्थेलिन अम्ल का प्रयोग किया जाता है। दोबारा से देख लीजिए, तीनों ही पॉइंट आपको याद रखने हैं। सबसे पहले कि दूध की अम्लता परीक्षण किससे किया जाता है, तो ये कैसा याद रखिएगा कोब टेस्ट से किया जाता है। सेकंड पॉइंट आपको याद रखना है कि किस सार का इस्तेमाल किया जाता है अम्लता परीक्षण के लिए, तो ये क्या जाता है याद रखिएगा NaOH का प्रयोग किया जाता है, मतलब सोडियम हाइड्रोक्साइड का प्रयोग किया जाता है। और अगर आपसे पूछा जाता है अम्लता परीक्षण में किस सूचक का प्रयोग किया जाता है, तो ये क्या जाता है याद रखिएगा फिनोफ्थेलिन सूचक का इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, तीनों पॉइंट याद रहेंगे, याद रखिएगा तीनों ही पॉइंट आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। ओके, तो आज की क्लास को बस यहीं पर विराम देते हैं। I think आपको क्लास पसंद आएगी। अगर आपको।